गाइज, आज के इस वीडियो में अस्थि भंग या बोन फ्रैक्चर या हड्डी का टूटना से संबंधित टॉप पंद्रह महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी प्रश्नों के बारे में चर्चा करेंगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मानव शरीर में अस्थि भंग या फ्रैक्चर मुख्यतया कितने प्रकार का होता है? मानव शरीर में अस्थि भंग या फ्रैक्चर मुख्यतया कितने प्रकार का होता है? चार ऑप्शन हैं, सात, छः, आठ या पाँच। इनमें से सही आंसर है छः। मानव शरीर में अस्थि भंग या फ्रैक्चर मुख्यतया छः प्रकार का होता है। सही आंसर हुआ छः। अगला क्वेश्चन है, टूटी हुई हड्डी का एक सिरा दूसरी हड्डी में प्रवेश कर जाना किस फ्रैक्चर में देखने को मिलता है? टूटी हुई हड्डी का एक सिरा दूसरी हड्डी में प्रवेश कर जाना किस फ्रैक्चर में देखने को मिलता है? चार ऑप्शन हैं, green stick fracture, compound fracture, complicated fracture या इम्पैक्टेड फ्रैक्चर। इनमें से सही आंसर है इम्पैक्टेड फ्रैक्चर। अगला क्वेश्चन है, छोटे बच्चों में किस प्रकार के अस्थि भंग की बहुलता देखने को मिलती है? छोटे बच्चों में किस प्रकार के अस्थि भंग की बहुलता देखने को मिलती है? चार ऑप्शन हैं, green stick fracture, comminuted fracture, compound fracture या कंबाइंड फ्रैक्चर। इनमें से सही आंसर है ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर। छोटे बच्चों में ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर की बहुलता देखने को मिलती है। सही आंसर हुआ ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर। अगला क्वेश्चन है, सिंपल फ्रैक्चर की मुख्य विशेषता है। सिंपल फ्रैक्चर की मुख्य विशेषता है क्या है? चार ऑप्शन है, इसमें फ्रैक्चर तो होता है परंतु घाव नहीं बनता है, या इसमें फ्रैक्चर और घाव दोनों नहीं होते हैं, या घाव और फ्रैक्चर दोनों होते हैं, या इनमें से कोई नहीं। सही आंसर है इसमें फ्रैक्चर तो होता है परंतु घाव नहीं बनता है। सिंपल फ्रैक्चर की मुख्य विशेषता यह है कि इसमें फ्रैक्चर तो होता है परंतु घाव नहीं बनता है। अगला क्वेश्चन है, किस फ्रैक्चर में क्षतिग्रस्त अस्थि अंदरूनी अंगों को भी नुकसान पहुंचा देती है? किस फ्रैक्चर में क्षतिग्रस्त अस्थि अंदरूनी अंगों को भी नुकसान पहुंचा देती है? चार ऑप्शन हैं, complicated fracture, impacted fracture, total fracture या yellow stick fracture. इनमें से सही आंसर है कॉम्प्लिकेटेड फ्रैक्चर। कॉम्प्लिकेटेड फ्रैक्चर में क्षतिग्रस्त अस्थि या हड्डी अंदरूनी अंगों को भी नुकसान पहुंचा देती है, इसलिए सही आंसर हुआ कॉम्प्लिकेटेड फ्रैक्चर। अगला क्वेश्चन है, अस्थि भंग हो जाए तो उपचार का पहला कदम क्या होना चाहिए? अस्थि भंग हो जाए तो उपचार का पहला कदम क्या होना चाहिए? चार ऑप्शन हैं, टूटे हुए भाग का व्यायाम करना, टूटे हुए भाग को गर्म पानी से सेकना, टूटे हुए भाग पर एंटीसेप्टिक क्रीम लगाना या टूटे हुए भाग की हलचल तुरंत बंद कर देना। इनमें से सही आंसर है टूटे हुए भाग की हलचल तुरंत बंद कर देना। अस्थि भंग हो जाए या हड्डी टूट जाए तो उपचार का पहला कदम यह है कि टूटे हुए भाग की हलचल को तुरंत बंद कर देना या रोक देना चाहिए। सही आंसर हुआ टूटे हुए भाग की हलचल तुरंत बंद कर देना। अगला क्वेश्चन है, चोट लगने पर हड्डी का कई हिस्सों में टूट जाना क्या कहलाता है? चोट लगने पर हड्डी का कई हिस्सों में टूट जाना क्या कहलाता है? चार ऑप्शन हैं, round stick fracture, green stick fracture, simple fracture या कम्यूनिटेड फ्रैक्चर। इनमें से सही आंसर है कम्यूनिटेड फ्रैक्चर। चोट लगने पर हड्डी का कई हिस्सों में टूट जाना कम्यूनिटेड फ्रैक्चर कहलाता है। सही आंसर हुआ कम्यूनिटेड फ्रैक्चर। अगला क्वेश्चन है, चोट लगने पर जब हड्डी टूटने के बजाय मुड़ जाए तो उसे क्या कहते हैं? चोट लगने पर जब हड्डी टूटने के बजाय मुड़ जाए तो उसे क्या कहते हैं? इसके लिए चार ऑप्शन हैं, green stick fracture, yellow stick fracture, black stick fracture या इम्पैक्टेड फ्रैक्चर। इनमें से सही आंसर है ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर। चोट लगने पर यदि हड्डी टूटने के बजाय मुड़ जाए तो उसे ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर कहा जाता है। ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर मुख्यतया छोटे बच्चों में ज़्यादा देखने को मिलता है। अगला क्वेश्चन है, पोल वॉल्ट के खिलाड़ियों में मुख्यतया कौन सा फ्रैक्चर देखने को मिलता है? पोल वॉल्ट के खिलाड़ियों में मुख्यतया कौन सा फ्रैक्चर देखने को मिलता है? चार ऑप्शन हैं, simple fracture, complicated fracture, green stick fracture, brown stick fracture. इनमें से सही आंसर है कॉम्प्लिकेटेड फ्रैक्चर। पोल वॉल्ट के खिलाड़ियों में मुख्यतया कॉम्प्लिकेटेड फ्रैक्चर देखने को मिलता है। सही आंसर हुआ कॉम्प्लिकेटेड फ्रैक्चर।
अगला क्वेश्चन है, किस प्रकार के फ्रैक्चर में क्षतिग्रस्त हड्डी त्वचा से बाहर निकल जाती है? किस प्रकार के फ्रैक्चर में क्षतिग्रस्त हड्डी त्वचा से बाहर निकल जाती है? चार ऑप्शन हैं, compound fracture, green stick fracture, comminuted fracture, ये सभी। इनमें से सही आंसर है कंपाउंड फ्रैक्चर। कंपाउंड फ्रैक्चर में क्षतिग्रस्त हड्डी या चोटग्रस्त हड्डी या अस्थि त्वचा से बाहर निकल जाती है। सही आंसर हुआ कंपाउंड फ्रैक्चर। अगला क्वेश्चन है, किस फ्रैक्चर का दूसरा नाम बंद फ्रैक्चर है? किस फ्रैक्चर का दूसरा नाम बंद फ्रैक्चर है? चार ऑप्शन हैं, compound fracture, green stick fracture, comminuted fracture या सिंपल फ्रैक्चर। इनमें से सही आंसर है सिंपल फ्रैक्चर। सिंपल फ्रैक्चर का दूसरा नाम बंद फ्रैक्चर है। सही आंसर हुआ सिंपल फ्रैक्चर। अगला क्वेश्चन है, किस अस्थि भंग को खुला अस्थि भंग कहा जाता है? किस अस्थि भंग को खुला अस्थि भंग कहा जाता है? चार ऑप्शन हैं, green stick fracture, impacted fracture, compound fracture, ये सभी। इनमें से सही आंसर है कंपाउंड फ्रैक्चर। कंपाउंड फ्रैक्चर को खुला अस्थि भंग भी कहा जाता है। सही आंसर हुआ कंपाउंड फ्रैक्चर। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर के किस अंग में haddi ka tutna सबसे ज़्यादा आम है? मानव शरीर के किस अंग में हड्डी का टूटना सबसे ज़्यादा आम है? यानी कि मानव शरीर का वह कौन सा अंग है जिसमें अधिकतर हड्डी टूटने की घटनाएं सामने आती हैं? कौन सा है? चार ऑप्शन हैं, गला, कपाल, कलाई, टखना। इनमें से सही आंसर है कलाई। मानव शरीर का कलाई ऐसा अंग है जिसमें हड्डी टूटने की अधिकतर घटनाएं देखने को मिलती है, इसलिए मानव शरीर के कलाई में हड्डी का टूटना सबसे ज़्यादा आम है। सही आंसर हुआ कलाई। अगला क्वेश्चन है, अंगुली में अस्थि भंग हो जाने पर किस पट्टी द्वारा उपचार किया जाता है? अंगुली में अस्थि भंग हो जाने पर किस पट्टी द्वारा उपचार किया जाता है? यानी कि अगर अंगुली की हड्डियों में चोट लग जाए या टूट जाए तो किस पट्टी के द्वारा उपचार किया जाता है? चार ऑप्शन हैं, टीटी पट्टी, ढीली पट्टी, लंबी पट्टी या रोलर पट्टी। इनमें से सही आंसर है रोलर पट्टी। अंगुली की अस्थि में भंग हो जाए तो रोलर पट्टी के द्वारा उपचार किया जाता है। सही आंसर हुआ रोलर पट्टी।
अगला क्वेश्चन है, अस्थि भंग वाले जिस स्थान पर प्लास्टर संभव ना हो उसका किस विधि से उपचार किया जाता है? इसके लिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, कर्षण, वैक्स, फ्रीजिंग, डीफ्रीजिंग। इनमें से सही आंसर है कर्षण। अस्थि भंग वाले जिस स्थान पर प्लास्टर संभव ना हो उसका कर्षण यानी कि ट्रैक्शन विधि से उपचार किया जाता है, इसलिए सही आंसर हुआ कर्षण। अभी के वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि आपको ऐसी ही नॉलेजेबल वीडियो लगातार मिलती रहे। धन्यवाद।